नमस्कार, आपका स्वागत है Stockology में। आज हम बात करने वाले हैं Data Patterns India Limited के क्वार्टरली Results के बारे में। तो जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन पर क्लिक कर दें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। तो अब हम देख लेते हैं Results को। आपको बता दें यहाँ पर जो आंकड़े दिए गए हैं वो हैं करोड़ में। बात कर लेते हैं रिजल्ट के फॉर्मेट की। तो सबसे लास्ट में जो कॉलम दिखाई दे रहा है वो दिसंबर 20 क्वार्टर के रिजल्ट हैं। सेकंड नंबर पे जो कॉलम है वो सितंबर 21 क्वार्टर के रिजल्ट हैं और जो आंकड़े आपको सबसे पहले दिखाई दे रहे हैं वो है दिसंबर 21 क्वार्टर के रिजल्ट। तो देखते हैं third number point total income को। दिसंबर 20 क्वार्टर में इनकम थी बाईस दशमलव नौ पाँच करोड़ की, सितंबर 21 क्वार्टर में ये हुई उनसठ दशमलव सात नौ करोड़ की और दिसंबर 21 क्वार्टर में टोटल इनकम रही चवालीस दशमलव पाँच चार करोड़ की। तो दिसंबर 20 क्वार्टर से दिसंबर 21 क्वार्टर ईयर ऑन ईयर में अगर हम देखें तो यहाँ पर हमें टोटल इनकम बढ़ती हुई नजर आ रही है। अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर में सितंबर 21 क्वार्टर से दिसंबर 21 क्वार्टर में, तो यहाँ पर हमें टोटल इनकम में कमी होते हुए दिखाई दे रही है। बात कर लेते हैं एक्सपेंसेस की। सबसे नीचे दिए गए हैं टोटल एक्सपेंसेस। दिसंबर 20 क्वार्टर में एक्सपेंसेस थे सत्ताईस दशमलव दो सात करोड़ के, सितंबर 21 क्वार्टर में ये हुए बयालीस दशमलव छह छह करोड़ के और दिसंबर 21 क्वार्टर में टोटल एक्सपेंसेस रहे बत्तीस दशमलव छह तीन करोड़ के। तो दिसंबर 20 क्वार्टर से दिसंबर 21 क्वार्टर ईयर ऑन ईयर में अगर हम देखें तो यहाँ पर हमें एक्सपेंसेस में वृद्धि होते हुए दिखाई दे रही है। अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर में सितंबर 21 क्वार्टर से दिसंबर 21 क्वार्टर में, तो यहाँ पर हमें जो टोटल एक्सपेंसेस है घटते हुए नजर आ रहे हैं। तो ईयर ऑन ईयर में इनकम बढ़ी है, उसके साथ ही साथ एक्सपेंसेस भी बढ़े हैं। अब हम बात कर लेते हैं प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट की। तो बात करते हैं seventh number point profit oblique loss before tax की। दिसंबर 20 क्वार्टर में चार दशमलव तीन दो करोड़ के लॉस थे, जो कि सितंबर 21 क्वार्टर में सत्रह दशमलव एक तीन करोड़ के प्रॉफिट बिफोर टैक्स में कन्वर्ट हुए और दिसंबर 21 क्वार्टर में ग्यारह दशमलव नौ एक करोड़ के प्रॉफिट बिफोर टैक्स रहे। तो अगर हम बात करते हैं ईयर ऑन ईयर में दिसंबर 20 क्वार्टर से दिसंबर 21 क्वार्टर में, तो यहाँ पर हमें प्रॉफिट बिफोर टैक्स में वृद्धि होते हुए दिखाई दे रही है। अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर में सितंबर 21 क्वार्टर से दिसंबर 21 क्वार्टर में, तो यहाँ पर हमें प्रॉफिट बिफोर टैक्स घटते हुए नजर आ रहे हैं। बात कर लेते हैं कंपनी के नेट प्रॉफिट की। तो नाइन्थ नंबर पॉइंट दिया गया है profit oblique loss for the period. दिसंबर 20 क्वार्टर में चार दशमलव चार जीरो करोड़ के नेट लॉस थे, सितंबर 21 क्वार्टर में बारह दशमलव नौ जीरो करोड़ के नेट प्रॉफिट हुए और दिसंबर 21 क्वार्टर में आठ दशमलव नौ छह करोड़ के नेट प्रॉफिट रहे। तो यहाँ पर अगर हम बात करते हैं नेट प्रॉफिट की ईयर ऑन ईयर में दिसंबर 20 क्वार्टर से दिसंबर 21 क्वार्टर में, तो हमें प्रॉफिट में 303% की वृद्धि होते हुए दिखाई दे रही है। अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर में सितंबर 21 क्वार्टर से दिसंबर 21 क्वार्टर में, तो यहाँ पर हमें नेट प्रॉफिट घटते हुए नजर आ रहे हैं। कंपनी के ओवरऑल अगर हम Results की बात करें तो कंपनी की चाहे वो ईयर ऑन ईयर परफॉर्मेंस हो तो वो हमें बेहतर होती हुई दिखाई दे रही है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर परफॉर्मेंस कमजोर होती हुई दिखाई दे रही है। धन्यवाद।